जार्खन के युवाओं को मिलेगा बेरोजगारी भत्ता सरकार का एलान इस दिन से सुरू होगा जार्खन देश के उन राज्यों में सामिल है जहां खनीज पदार्त का भंडार है लेकिन विडंबना है ऐसी कि यहां के लोगों को दूसरे राज्य में रोजगार तलास करने के लिए जद्दो जहद करनी पड़ती है मुख्यमंतरी हमन सोरेन ने चुनाओ के पूर्विया घोसना किया था कि उनकी सरकार आने पर बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा अब इस घोसना का अमली जामा पहनाने का वक्त आ गया है और सरकार इसे पूरी तरह से लागू करने जा रही है जखन सरकार आने वाले सनिवार से युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देना शुरू करेगी पुरूसों को एक हजार रुपे जबकि महिलाओं को पंदरा सो रुपे बिरोजगारी भत्ता दिया जाएगा राज्ये के मुख्यमंत्री हमन सोरें राची से सनिवार को इस योजना की सुरूआत करेंगे इसकी जानकारी जार्खन के स्रम मंत्री सत्यनन भोक्ता ने पनमू में आविजीत एक कारिकरम के दोरान दी है पलामू में आविजीत रोजगार मेला में भाग लेने के बाद मंत्री सत्यनन भोक्ता ने इडिया को बताया कि सनिवार को राजि शरकार 70. प्रखंडों में सार्थी योजणा की सुरुआत कर रही है ॉजstrong के साथ-स यूवाऊ को भी बैरोजगारी भत्ता देने की सुरुवाद की जाएगी मंतरी सत्यनद भोक्ता ने बताया कि पहले सरकार की योजना थे 5,000 और 7,000 रुपए बेरोजगारी भत्ता देने की लेकिन अब सरकार ने इसे संसोधन कर इसे 1,000 और 15,000 रुपए किया है मंतरी ने बताया है कि राज में जितने भी निबंदित युवा हैं जब तक उन्हें रोजगार नहीं मिल जाता तब तक सरकार उन्हें बेरोजगारी भत्ता देती रहेगी राजी सरकार सनिवार को सार्थी योजना की सुरूआत कर रही है। देखना यह है कि सरकार की इस महत्वा कांथी योजनाओं से बेरोजगार युवाओं को कितना लाब मिल पाएगा इस पर अपनी पत्तिकरिया कमेंट बॉक्स में जरूर दे अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पेज पे देख रहें तो हमारे पेज को लाइक करें कार